हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Savi Mahali Kitchen में। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट सुपर स्पंजी केक, वो भी प्रेशर कुकर में, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सुपर स्पंजी केक बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक बड़ा बाउल। इसके ऊपर हम रखेंगे एक छन्नी और इसमें हम डालेंगे एक कप मैदा, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, हाफ चम्मच बेकिंग सोडा और एक चम्मच कोको पाउडर। सबको डालने के बाद अब हम इन्हें छान लेंगे। छानने के बाद अब हम सबको इस तरह से मिला देंगे और अब हम इसे अभी साइड में रख देते हैं। तो मैंने यहाँ लिया है एक केक टिन, इसे तेल से ग्रीस कर लेंगे चारों तरफ। फिर इसमें हम बैटर पेपर को लगाएंगे इस तरह से और बैटर पेपर को भी हम तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। इसके बाद हम प्रेशर कुकर को प्री हीट कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है और इसमें हम डालेंगे एक कटोरी जितना नमक।
इस
नमक को मैंने कई बार यूज़ किया है। जब केक बेक हो जाएगा तब नमक ठंडा करके इसे फिर से आप रीयूज़ कर सकते हैं। और एक स्टैंड रखेंगे और इसे ढक देंगे। फ्लेम को हम लो मीडियम पे रखे रहेंगे। इस बात का ध्यान रखें कि आप कुकर का जो ढक्कन है उसका सीटी और रबड़ दोनों ही पहले ही निकाल लें। इसके बाद मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हम डालेंगे तीन से चार चम्मच दूध। ये नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच वेनिला एसेंस। और कलर के लिए मैंने रेड फूड कलर इसमें एक चम्मच डाला है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। मिला देंगे और अब हम इसे साइड में रख देते हैं। दूसरी तरफ मैंने एक बड़ा बाउल में तीन अंडे लिए हैं। अब हम इसे हैंड बीटर की हेल्प से अच्छे से फेंट लेंगे। कुछ सेकंड के बाद आप देख सकते हैं कि जो अंडा है वो हल्का फ्लफी जैसे हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे शुगर पाउडर एक कप। शुगर पाउडर को हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ताकि अंडा और जो चीनी का जो पाउडर है वो अच्छे से मिल जाए। अब हम इसमें डालेंगे एक कप रिफाइन ऑयल और इसे भी अच्छे से फेंट लेंगे जब तक कि इसका जो टेक्सचर है वो क्रीमी ना हो जाए। कुछ सेकंड के बाद आप देख सकते हैं कि इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल क्रीमी जैसा हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे नींबू का रस, कलर जो हमने पहले तैयार करके रखा था इसे डाल देंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट जो पहले हमने तैयार करके रखा था। इसे एक स्पून की हेल्प से थोड़ा-थोड़ा करके ऊपर में डालेंगे, एक बार में इसे नहीं डालेंगे। अब हम एक बड़ा स्पैचुला लेंगे और इसे इस तरह से डायरेक्शन में घुमाएंगे और घुमाने के बाद इसे इस तरह से फ्लैट करेंगे।
घुमाएँगे और बीच से फ्लैट करेंगे। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा करके सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल देंगे और इस तरह से घुमाएँगे और इसे फ्लैट करेंगे। इसी प्रोसेस में हमें इसे बनाकर तैयार करना है। कुछ सेकंड के बाद आप देख सकते हैं कि बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। ये बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम केक के बैटर को केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, जो हमने पहले से तैयार करके रखा था। डालने के बाद दो से तीन बार इसे हम टैप कर लेंगे। इस टाइम पे आप चाहे तो काजू, बादाम या टूटी फ्रूटी से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि प्रेशर cooker जो है वो प्री हीट हो गया है। अब हम केक टिन को यहाँ पे रख देंगे और ढक्कन बंद कर देंगे। फ्लेम को हम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे हम इसे 40 से 45 मिनट तक रहने देंगे। बीच में ढक्कन को हम नहीं खोलेंगे। 40 से 45 मिनट के बाद हम केक को चेक कर लेंगे कि केक जो है पका है कि नहीं। तो इसके लिए मैंने एक नाइफ़ लिया है और इसे हम इस तरह से प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं कि जो नाइफ़ है वो बिल्कुल क्लीन है। इसका मतलब है कि केक जो है वो अच्छे से पक गया है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। केक जो है वो ठंडा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, एक नाइफ़ की हेल्प से साइड साइड से हम इसे अलग कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर इस तरह का थाली रखेंगे और इसे पलट देंगे। और पलटने के बाद हम इसे दो से तीन बार इस तरह से टैप करेंगे। आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए, बटर पेपर को भी हम हटा लेते हैं और इसे हम टर्न कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारा सुपर spong cake बन के बिल्कुल तैयार है। एक बार हम इसे काट लेते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि हमारा केक कितना सॉफ्ट और कितना टेस्टी बन के तैयार हुआ है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।